आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं angiography और Angioplasty के बारे में। ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। हम जानेंगे कि angiography और Angioplasty क्या होता है और ये कब कराया जाता है। देखिए, angiography एक प्रोसीजर होता है जिससे हम जान सकते हैं कि हमारे खून की नलिकाओं में कोई रुकावट तो नहीं है या फिर और कोई परेशानी तो नहीं है, यानी कि इसके द्वारा हम अपने खून की नलिकाओं की जांच करते हैं। अब हम जान लेते हैं कि हमें ये टेस्ट कब कराना चाहिए। देखिए, आप जानते हैं कि हमारे शरीर में खून को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए खून की नलिकाएँ पाई जाती हैं। जब भी हमारे शरीर में फैट या फिर ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाते हैं तो ये हमारी नलिकाओं में भी जमा होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिससे हमारा खून एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाता और जहाँ जाना होता है, यानी कि जिस बॉडी ऑर्गन में जाना होता है वहाँ भी पूरी तरह से नहीं पहुँच पाता, जिससे उस ऑर्गन में प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाती है। तो angiography से हम उस रुकावट का पता लगा लेते हैं और angiography के तुरंत बाद उसे ठीक करने के लिए या फिर जो रुकावट आई है उसे ठीक करने के लिए जिस टेक्निक का यूज़ किया जाता है उसे हम कहते हैं Angioplasty. इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। तो पहले हम जान लेते हैं कि angiography कैसे की जाती है। देखिए, इसके लिए दो तरीके होते हैं। इसमें एक धागेनुमा कैथेटर या तो हमारे जांघ के रास्ते से या फिर हमारे हाथ के रास्ते से हमारे खून की नलिकाओं में डाला जाता है और ये कैथेटर हमारी नलिकाओं से होता हुआ हमारे दिल तक पहुंच जाता है, जहां पर हमारी कोरोनरी आर्टरी होती है उसमें ये पहुंच जाता है। और साथ में हम इसे X-ray से देखते रहते हैं कि ये सही से जा रहा है या फिर नहीं। और जैसे ही वहाँ पर पहुँच जाता है फिर हम इसमें एक कॉन्ट्रास्ट डालते हैं, यानी कि एक कलर होता है उसे हम डालते हैं जिससे वहाँ पर कलर उत्पन्न हो जाता है और हम देख लेते हैं कि हमारे खून की नलिकाओं में कोई रुकावट तो नहीं है। तो यदि कोई रुकावट आती है तो उसे ठीक करने के लिए फिर Angioplasty की जाती है। तो Angioplasty में क्या करते हैं, हम उसी रास्ते से एक और ट्यूब डालते हैं। देखिए, जिस जगह जमाव होता है या फिर जिस जगह प्लेग होता है उस जगह ये तार फूल जाता है, यानी कि गुब्बारे के आकार में फूल जाता है और बार-बार फूल फूल कर उस जमाव को हटा देता है और उसे पूरी तरह से हटाने के लिए वहाँ पर बाद में एक छल्ला डाल दिया जाता है, जिससे वहाँ पर बाद में कोई भी इस तरह से जमाव नहीं होता है। तो इस तरह से ये angiography और Angioplasty का प्रोसीजर किया जाता है। और आज के समय में हार्ट वाले पेशेंट के लिए एक बहुत ही ज़रूरी टेस्ट है, क्योंकि इसके द्वारा हम जान सकते हैं कि जो नलिकाएं हमारे हृदय में जाती हैं उसमें कोई रुकावट तो नहीं है। तो इस तरह से यदि आपके भी हृदय में कोई प्रॉब्लम रहती है या फिर आपके हृदय में कभी-कभी दर्द होता है तो आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेकर यह टेस्ट ज़रूर कराना चाहिए। देखिए, जब हमारी खून की नली बहुत ज़्यादा ब्लॉक हो जाती है तो उस समय Angioplasty कराई जाती है, लेकिन यदि आपके हल्का फुल्का ब्लॉकेज रहता है तो आप उसे खुद से भी ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस करने होंगे। तो यहाँ पर हम आपको तीन महत्वपूर्ण बातें बताने वाले हैं। यदि आप इन्हें फॉलो कर लेते हैं तो आपका ब्लॉकेज बहुत जल्द ठीक हो जाएगा और आपको आगे ब्लॉकेज होगा भी नहीं। यहाँ पर आपके लिए टिप्स नंबर वन है हेल्थी डाइट। आपको एक हेल्थी डाइट लेनी होगी। आपको अपनी डाइट से फैट और शुगर को कम करना होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि ये फैट हमारे शरीर के साथ-साथ हमारे खून की नलिकाओं में भी जमा हो जाता है, जिससे हमें आगे चलकर प्रॉब्लम होती है। इसलिए आपको अपनी डाइट से तेलीय चीज़ों को कम से कम यूज़ करना होगा। नंबर टू है एक्सरसाइज। आपको डेली एक्सरसाइज करनी होगी क्योंकि आप जानते हैं कि एक्सरसाइज हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, जिससे हमारा पूरा शरीर स्वस्थ रहता है और हमारा फैट भी कम हो जाता है, इसलिए आपको नियमित एक्सरसाइज भी करनी होगी। नंबर थर्ड, रिड्यूस वेट। यदि आपका वेट ज़्यादा है आपकी एज के अनुसार तो आपको अपना वेट भी कम करना होगा, जिससे आपका ओवरऑल फैट भी कम हो जाएगा और आप पूरी तरह से स्वस्थ रहेंगे। तो आपको ये तीनों बातें फॉलो करनी होंगी। यदि आप ये तीनों बातें फॉलो कर लेते हैं तो आपकी जो समस्या है वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगी और आगे आपको कभी इस तरह की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो आज की वीडियो में इतना ही था। यदि आपको कोई क्वेश्चन रहता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.